हेलो बच्चों, स्वागत है सभी का। तो बच्चों संख्या एवं संख्या पद्धति जो कि हमारा अध्याय फर्स्ट है, इसके अंदर के ऑलरेडी हमने दो पार्ट अपलोड कर दिए। अगर आपने वो नहीं देखी तो जाके देखिएगा, उनको पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। और बच्चों आपसे निवेदन है कि जो बच्चा अभी तक नहीं जुड़ा है, सब्सक्राइब नहीं किया है, वो बिल्कुल कर ले और बेल आइकन को ऑन रखिएगा, क्योंकि लेटेस्ट अपडेट आपको रेगुलर मिलते रहे और आपकी पढ़ाई में कोई भी आपत्ति ना आए। रेगुलर आपको पढ़ाई करते रहना चाहिए बच्चों। तो सवाल है बच्चों फर्स्ट वाला हमारे इस, इस वीडियो के अंदर, जो कि है ग्यारहवा। दस सवाल हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, तो ये ग्यारहवा सवाल हम लेके आए आपके लिए। अंकों सात दो चार आठ तथा जीरो से बनने वाली बड़ी से बड़ी, कंडीशन समझिएगा बच्चों, बड़ी से बड़ी बोला गया है, पांच अंकीय संख्या जब एक अंक एक ही बार प्रयोग में हो। हमको क्या करना है, ये जो हमको अंक दिए गए हैं, पहले हमको ये अंक साइड में लिख लेना है, क्योंकि आपको मैं समझा दूंगा आराम से। अब उसने ऑलरेडी पाँच अंक तो हमको ऑलरेडी दे दिए हैं, पाँच अंक तो उसने ऑलरेडी दे दिए हैं, तो हमको डबल लेने की जरूरत क्या है, क्योंकि पाँच अंक ही हमको बनानी है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है यहाँ पे। उसने बड़ी से बड़ी बनाने को बोला है, तो बड़ी से बड़ी सिंपल सी बात है बच्चों की, जो सबसे बड़ी संख्या होगी वो सबसे पहले आएगी। अगर आठ का यूज़ हो चुका है तो हम क्या करेंगे, अब सात को लिख लेंगे। इन पाँचों के अंदर अगर सात भी यूज़ हो गया है तो कौन बचा बड़ा, चार बड़ा बचा है, चार को ले लेंगे। चार भी अगर यूज़ हो गया है तो क्या बचा, फिर दो बचा है, और जीरो कहाँ जाएगा, लास्ट में। तो अपना आंसर क्या आ जाएगा, सत्तासी हज़ार चार सौ बीस। सत्तासी हज़ार चार सौ बीस अपना क्या होगा बच्चों, आंसर होगा। इस प्रकार से सॉल्यूशन करना है। नेक्स्ट बच्चों वीडियो सेकंड जो सवाल है अपना क्या है, ट्वेल्व वाला है। ग्यारह तथा इक्कीस, दो कंडीशन लिखी, ग्यारह तथा इक्कीस के लिए निम्न में से क्या सत्य है। सत्य है पूछा है उसने, हमको सत्य बताना है कि भाई असल में सत्य है तो क्या है। ठीक है, सत्य हमको कौन सा पहचानना है, चारों में से, चारों ऑप्शन में से कौन सा सही है। कभी कभी ऐसा सवाल आता है इनमें से कौन सा सत्य नहीं है, ऐसा भी कभी कभी लिखा हुआ आ जाता है, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है कि ऐसा ना आए। ठीक है, वो आए तो उस हिसाब से करना है, सत्य आए तो उस हिसाब से करना है। तो पहला ऑप्शन है हमारे लिए दो भाज्य संख्या है। ध्यान से समझिएगा बच्चों, वीडियो भले लंबा हो जाए चाहे कुछ भी हो, लेकिन ऑप्शंस अगर ऐसे आते हैं तो मैं आपको डीपली ही समझाऊँ, क्योंकि आपको समझ में आ जाए। अगर ऐसे और भी सवाल बनते तो आप उसको बना सकोगे। ठीक है बच्चों, लाइक जरूर कीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब करके रखिएगा बच्चों, ये उसका ध्यान रखिएगा। दोनों भाज्य संख्या है। अब अपने ये पता होना चाहिए कि दोनों भाज्य संख्या है क्या। ग्यारह नहीं है, इक्कीस भाज्य है, इक्कीस तो भाज्य है भाई। ग्यारह क्या है, ग्यारह यहाँ पर है अभाज्य है, और ये क्या है, भाज्य है। तो एक कंडीशन तो फॉलो हो रही लेकिन दूसरी नहीं हो रही, तो ये तो गलत ऑप्शन हो गया। ठीक है, दोनों सम संख्या है, क्या है क्या दोनों? नहीं है, दोनों तो विषम है, तो ये भी गलत हो गया। विषम कैसे है, क्योंकि पीछे एक एक आ रहा है, और विषम संख्या एक तीन पाँच सात या नौ हो, पीछे एका एक अंक तो ये होनी चाहिए, और सम संख्या में दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो या जीरो हो, तो ये सम संख्या में काउंट होता है, जो कि इसमें ऐसा है ही नहीं, तो उसने दो सम संख्या भी नहीं है। दोनों सह अभाज्य संख्या है क्या, दोनों सह अभाज्य संख्या है क्या? तो बच्चों इस ऑप्शन को मैं लास्ट में समझाऊंगा क्योंकि ये ऑप्शन करेक्ट है। तो चौथा वाला क्या गलत है, क्यों गलत है ये वाला? क्योंकि दोनों तीन के गुणज है, क्या तीन के पहाड़े में दोनों संख्या आती है या तीन से ये दोनों संख्या कटती है क्या, मुझे बताइए। ग्यारह तो नहीं कटेगी, बारह इक्कीस कट जाती है, लेकिन ग्यारह नहीं कट रही है कि दोनों कंडीशन फॉलो नहीं हो रही, इसलिए ये भी गलत है। तो अपना आंसर कौन सा सही हो रहा है? अब ध्यान से देखिए, ये ऑप्शन क्यों सही है, दोनों सहभाज्य क्यों है। जब कभी दो संख्या एक भाज्य आ जाए और एक अभाज्य आ जाए और एक भाज्य आ जाए तो उसको बोला जाता है सह अभाज्य संख्या, इसलिए इसका आंसर ये वाला करेक्ट है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, सात विभिन्न अंकों से बनी न्यूनतम संख्या तथा छह विभिन्न अंकों से बनी अधिकतम संख्या का अंतर बताना है। दो कंडीशन है यहाँ पे। पहली कंडीशन है सात अंक वाली कौन सी संख्या बनानी है, न्यूनतम संख्या बना, न्यूनतम यानी छोटी, कौन सी संख्या होगी ये, छोटी संख्या होगी। और छह अंक की क्या बोली उसने, अधिकतम, अधिकतम यानी क्या हो जाएगा, बड़ी, अधिक यानी बड़ा, न्यूनतम यानी छोटा। अब एक और कंडीशन यहाँ पे बोली है कि अंतर यानी घटाव की बात कर रहा है, तो कर देंगे। सात विभिन्न अंकों से बनी, अब सात मुझे विभिन्न अंक लेने हैं, सात विभिन्न अंक, सेम अंक नहीं हो सकता। तो सबसे छोटी अगर मैं बनाऊंगा, पहले मैं आपको अंक बता देता हूँ, जीरो से शुरुआत होती है अंक की, तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, यही अंक है अपने पास, यही अंक होते हैं टोटल, आपको पता होगा दस अंक होते हैं जीरो से लेकर नौ तक। इनको हमको यूज़ करके डबल यूज़ नहीं करना, एक अंक एक ही बार यूज़ में होना चाहिए और सात विभिन्न अंकों से बनी न्यूनतम संख्या बनानी है। अब मुझे न्यूनतम संख्या बनानी है बच्चों, तो सबसे छोटी संख्या को मुझे आगे रखना पड़ेगा। अब सबसे छोटी संख्या तो होती है जीरो। अब जीरो का ऐसा रूल होता है बच्चों, अगर आपने पहले वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा कि जीरो हमेशा सेकेंड नंबर पे रखा जाएगा अगर न्यूनतम बनानी होगी संख्या तो। अधिकतम में सबसे पीछे चला जाता है, लेकिन न्यूनतम में सेकंड प्लेस पे रहता है, ठीक है। अब मुझे बताइए जीरो को सेकंड नंबर पे रखना है मुझे, तो फर्स्ट नंबर पे सबसे छोटा कौन है, एक है, तो एक आ जाएगा पहले, उसके बाद लगेगा जीरो। ये दो अंक हो चुके हैं अपने पास। अब तीसरा कौन हो जाएगा, दो, चौथा तीन, पांचवा चार, छठा पाँच और सातवां हो जाएगा छः। ये बन गया अपनी सबसे छोटी संख्या, विभिन्न अंकों से बनने वाली सबसे छोटी संख्या बन चुकी है। अब उसने ये बोला, एक और बोले बात कि छह विभिन्न अंकों से बनी अधिकतम संख्या पहचाननी है। अब अधिकतम संख्या बनाने के लिए भाई अपनों पता है कि सबसे बड़ा अंक तो नौ है, सबसे बड़ा अंक हम पहले ले लेंगे क्योंकि बड़ी संख्या बनानी है, नौ का यूज़ करेंगे, उसके बाद क्या आठ ले लेंगे, फिर सात ले लेंगे, फिर छः ले लेंगे, फिर पाँच ले लेंगे और फिर चार ले लेंगे। तो ये अपनी बन गई छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या। इसके अलावा कोई भी संख्या नहीं बन सकती सबसे छोटी और सबसे बड़ी, ये दोनों हमने बना दी। अब उसने एक और कंडीशन बोल दी यहाँ पे कि अंतर बता दो भाई साहब, अंतर बताना है तो अंतर बता देते हैं। हम क्या करेंगे, देखो अब बहुत सारे बच्चे कहाँ पे कंफ्यूजन होता है, कंफ्यूजन इस जगह पे होते हैं कि इस ये छोटी समझ के इसके नीचे रख देंगे, किसके नीचे रख देंगे, यहाँ से इसके नीचे रख के घटाव करेंगे। पर देखा जाए तो अंक भले ही ऐसे छोटा बोला गया, उसके हिसाब से बोला गया छोटा है, लेकिन अंक तो सात है ना, तो जो जिसमें ज़्यादा अंक होते हैं उसको ऊपर रखा जाता है। इसके अंक कम इसको नीचे रखेंगे, इसको ऐसे रखेंगे, चार यहाँ पे आ जाएगा, फिर पाँच आ जाएगा, छः आ जाएगा, सात यहाँ पे आ जाएगा, आठ यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे नौ हो जाएगा। इनको क्या करना है, घटाव कर देना है। क्या कर देना है, घटाव।
तो घटाते हम, छः में से चार गया तो कितना बचेगा, दो बचेगा। सिंपल सी बात है, ये वाला ऑप्शन गलत हो गया अपना, मतलब इनमें से ये भी ऑप्शन गलत हो गया। ठीक है, आगे चलते हैं। पाँच में से पाँच गया तो जीरो बचेगा, अभी तक दोनों में चल रहा है, चल रहा है दोनों में। अब यहाँ पर चार है और छः घटेगा नहीं, तो यहाँ पे दो मान लेंगे, यहाँ पे हो जाएगा चौदह। तो चौदह में से छः गया तो कितना बचेगा, आठ बचेगा। कितना बचेगा, आठ। तो आठ केवल इसमें आ रहा तो अपना आंसर कौन सा होगा, ये वाला बिल्कुल करेक्ट होगा। आगे करने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे एक मान के बारह करेंगे, बारह में सात जाएगा तो पाँच बच जाएगा, तो इसमें पाँच बिल्कुल इसके आगे आ रहा है, तो ये अपना आंसर बिल्कुल करेक्ट है। आगे आप, आप अगर सोल्व करना चाहो तो इसको सोल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों। बच्चों लाइक फटाफट से करना है, आपको लाइक कर देना है जितने बच्चे देख रहे हैं, क्योंकि यही तो हमारे लिए सपोर्ट होगा और कोई सपोर्ट का जरिया ही नहीं है। लाइक शेयर और सब्सक्राइब, यही तो सपोर्ट है आपके लिए। बस आप मेरे लिए कर सकते हो ये सब, मैं तो आपको कर ही रहा हूँ, आप मेरे लिए ये सब चीज़ें करके मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन नंबर चौदह नंबर का क्या है सवाल, पांच अंकीय बड़ी से बड़ी विषम संख्या जो अंक तीन पाँच सात नौ तथा जीरो से बनाई जा सकती है। पहले मैं अंक लिखता हूँ, समझिएगा ध्यान से। तीन पाँच सात नौ तथा जीरो से बनाई जा सकती है। विषम संख्या बतानी है, ठीक है। विषम संख्या मतलब क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। विषम संख्या वो होती है जिसके इकाई का अंक, इकाई के अंक की बात हो रही है यहाँ पे। इकाई का अंक क्या होगा, एक होगा, तीन होगा, या पाँच होगा, या सात होगा, या फिर नौ होगा। इनके अलावा कोई सा भी अंक आएगा वो वो क्या हो जाएगी, सम संख्या हो जाएगी। ये विषम संख्या वाले चिन्ह पीछे का इकाई का अंक यही वाला होता है। विषम संख्या में कौन से अंक आएंगे, ये वाले अंक आएंगे पीछे। तो ये वाला जो ऑप्शन ये क्या हो गया, ये तो गलत हो गया एक तरीके से, क्योंकि पीछे जीरो आ रहा है। क्या आ रहा है पीछे, जीरो आ रहा है, इसलिए ये गलत हो गया। अब अपने पास बचे हैं कितने, तीन ऑप्शन बचे हैं, तो इनमें से कौन सा सही होगा वो पहचानना है। और उसने क्या बोला, विषम बड़ी से बड़ी बनानी है, ठीक है। अब मुझे अपने को ये पता चल गया कि जीरो को लास्ट में नहीं रखना है, जीरो को लास्ट में नहीं रखना है, तो जीरो को कहाँ पर रखेंगे वो हम देखेंगे, छोटी संख्या कौन सी बन सकती है। देखिए अब देखो यहाँ पे <clears throat> सबसे छोटी संख्या बनी, अपने को पता है कि जीरो को कहाँ पे रखा जाता है, सेकेंड नंबर पे रखा जाता है। तो वैसे ऑप्शन तो यहीं पे पकड़ में आ गया कि अपना आंसर पहला बिल्कुल करेक्ट हुआ, क्योंकि इसमें दूसरे नंबर पे पीछे से रख दिया और इसको यहाँ पे रख दिया बीचों बीच। तो जीरो जो होगा, अगर छोटी छोटी संख्या बनानी होती है तो सेकेंड नंबर पे रखा जाता है, तो यहाँ पर अपने को छोटी नहीं बड़ी बनानी है, तो ये वाला ऑप्शन भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, और ये वाला ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि सबसे छोटी बनानी अपने को तो जीरो कहाँ आएगा, दूसरे नंबर पे आता है। लेकिन अगर सबसे बड़ी बनानी हमको तो कहाँ पे आएगा, लास्ट में आता है। लेकिन इसमें ये तो सम संख्या वाला हो गया, तो हम क्या सेकंड लास्ट रख लेंगे, ठीक है। तो इकाई का अंक इनमें से होना चाहिए बच्चों, और विषम संख्या से बनने वाली सबसे बड़ी बनानी तो क्या करेंगे, देखिए सबसे बड़ी संख्या बनानी, तो सबसे बड़ा कौन हो जाएगा, नौ हो जाएगा, उसके बाद कौन आ जाएगा, सात आ जाएगा, उसके बाद कौन आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। अगर वो नॉर्मली पूछता तो मैं यहाँ पे क्या लिख देता, तीन और जीरो कर देता, लेकिन ये सम संख्या बना रहा है, इसलिए हम क्या करेंगे, जीरो को पहले लिख देंगे और तीन को पीछे कर देते, क्या बन गई, सम संख्या बन गई। तो सत्तानवे हज़ार पाँच सौ तीन अपना क्या होगा यहाँ पर आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। इसका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा बच्चों, छोटी बड़ी में कंफ्यूजन नहीं होना है। अगर यह सबसे छोटी पूछता ना तो ये वाला आंसर बिल्कुल करेक्ट होता, लेकिन उसने सबसे बड़ी पूछी तो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है बच्चों, कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, पांच अंकों वाली बड़ी से बड़ी तथा छोटी से छोटी संख्या जो अंक जीरो, तीन, छः, आठ तथा नौ से बनती है, प्रत्येक अंक केवल एक बार प्रयोग में करके इनका अंतर बताना है। तो बच्चों देखिएगा, सिंपल तरीके से समझाता हूँ मैं आपको क्या करना है। पांच अंक की देखो, पहले अंक हमको लिख लेना है जीरो, तीन, छः, आठ व नौ। तो इनसे मैं पहले दो कंडीशन बनेगी, एक तो मैं बना देता हूँ इधर बड़ी बड़ी संख्या और इधर मैं बना देता हूँ छोटी, ठीक है। और लास्ट में हम क्या करते हैं, उन दोनों के बीच में घटाव, अंदर का मतलब क्या होता है, घटाव करना। तो बड़ी बनाएंगे सबसे बड़ा अंक पहले लिखेंगे, नौ के अलावा फिर कौन है, आठ है, आठ के अलावा फिर कौन है, छः है, छः के बाद तीन और ये जीरो, ये बन गया बड़ी संख्या। अब छोटी संख्या बनाएंगे, सबसे छोटा अंक जीरो होता है, लेकिन जीरो को हमको कौन से नंबर पर रखना है, दूसरे नंबर पर रखना है। तो जीरो के अलावा सबसे छोटा कौन है, तीन है, तो तीन रख देंगे। उसके बाद क्या रखेंगे, जीरो, फिर कौन आ जाएगा, छः आ जाएगा, फिर आठ आ जाएगा, फिर नौ। सबसे बड़ा अंक लास्ट में होता है, इसमें सबसे छोटा अंक लास्ट में होता है। अब इनको घटा देना है, क्या करना है, घटाव कर देना है, तो हमको घटा देना सिंपल तरीका है। इस अंक को इसके नीचे लिख देंगे, ये घटाव कर देंगे यहाँ पे, तो घटाव करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पे दो मान के यहाँ पे दस कर देंगे, ठीक है, यहाँ पे क्या कर देंगे, दस कर देंगे, तो दस में से नौ गया तो एक बचेगा, यहाँ पर दो में से आठ जाता है, इसको काट के पाँच बना देंगे, ये बारह हो जाएगा, बारह में से आठ गया तो चार बचेगा। अब पाँच में छः जाता नहीं, इसको काट के सात बना देंगे, पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह में छः गया तो नौ बचेगा, सात में जीरो जाएगा तो सात का सात, और छः नौ में से तीन गया तो छः बच जाएगा। उनसठ हज़ार नौ सौ इकतालीस, उनसठ हज़ार नौ सौ इकतालीस जो कि अपना ऑप्शन है चौथा वाला, ये बिल्कुल करेक्ट है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास थोड़ा सा ब्लरी हो रहा है, हल्का फुल्का, तो आप ध्यान समझ लीजिएगा ध्यान से, मैं थोड़ा बोल देता हूँ आपको, ध्यान से सुनना है। पांच अंकों की बड़ी से बड़ी सम संख्या, अभी अपनों ने विषम वाला क्या था, यहाँ पे सम आ चुका है, ठीक है, जो पाँच तीन जीरो पाँच सात तथा आठ से बनी है। देखिए पहले हमको लिखना है तीन जीरो पाँच सात व आठ से बननी चाहिए, और उसने कंडीशन क्या बोली है, सम संख्या बनानी। अब सम संख्या आपको पता होना चाहिए दो चार छः आठ या जीरो होना चाहिए इकाई का अंक, तो वो सम संख्या कहलाती है। तो देखिए यहाँ पर तो तीन आ रहा था, ये ऑप्शन तो गलत हो गया, मतलब ये हो सकता है, ये हो सकता है, फिर ये हो सकता है, ये तो हो गया पूरा गलत, ठीक है। तो बड़ी से बड़ी बनानी तो सबसे बड़ा अंक कौन सा हो जाएगा, आठ हो जाएगा, फिर कौन हो जाएगा, सात हो जाएगा, फिर कौन हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, फिर कौन हो जाएगा, तीन, और लास्ट में आ जाएगा जीरो, क्योंकि जीरो सम संख्या होती है इसलिए जीरो को लास्ट में रखेंगे। सत्तासी हज़ार पाँच सौ तीस, सत्तासी हज़ार पाँच सौ तीस जो कि अपना ऑप्शन है, ये बिल्कुल करेक्ट यहाँ पे आंसर है बच्चों। बच्चों समझ में आ रहा है, पसंद आ रहा है तो लाइक फटाफट से कर दीजिए, इसमें कंजूसी नहीं होनी चाहिए, और सब्सक्राइब करके रखिएगा चैनल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, एक तीन जीरो नौ सात की सहायता से बनने वाली बड़ी से बड़ी संख्या जब एक अंक का प्रयोग केवल एक बार करना है। तो बच्चों ये ऐसे सवाल हमने करवा दिए हैं, तो ये एक होमवर्क में आप ले लीजिए, कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपसे निवेदन है इस चीज़ के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ी से बड़ी सात अंकों की संख्या तथा छोटी से छोटी आठ अंकों की संख्या का अंतर है। इसको मैं करवा देता हूँ, हालांकि ऐसा हमने कर रहा है, अभी जस्ट किया है। तो सात अंकों की सबसे बड़ी पहले हम बनाते हैं, कंडीशन को फॉलो करते हैं। तो सबसे बड़ा अंक इसमें उसने ये बोला ना, उसने ये तो बोला नहीं कि सब अलग अलग होना चाहिए, तो सेम संख्या हम डबल ले सकते हैं। तो सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी सात बार नौ लिख देना है, ठीक है, सात बार क्या लिख देना, नौ, ये सबसे ये बड़ी बन चुकी है। और आठ अंकों की सबसे छोटी बनानी तो एक के पीछे सात जीरो लगा दो, चार पाँच छः और ये सात, ये बन गई छोटी संख्या। अब देखा जाए तो आठ अंक बड़े होते हैं, आठ अंक है तो छोटी बनाने का बोला, लेकिन आठ अंक के हिसाब से बड़े हैं तो इसको ऊपर रखेंगे, तो इसको कहाँ रख देंगे, इसके ऊपर, इस प्रकार से, ठीक है। और इनको क्या कर देंगे, अब उसने कंडीशन बोली है अंतर करने का, तो हम घटा देंगे, सिंपल सी बात। तो क्या होगा, इसको काट के यहाँ पे दस करेंगे तो यहाँ पे आगे उसको देंगे, यहाँ पे नौ मान लेंगे, ये दस हो जाएगा। इसको काट के नौ करेंगे ये दस हो जाएगा, इसको काट के नौ करेंगे ये दस हो जाएगा। ऐसे ही लास्ट तक पहुंचेगा, ये लास्ट तक पहुंचाना है अपने को इस प्रकार से, और ये दस बन जाएगा। तो दस में से नौ गया तो एक बचेगा, यहाँ पे नौ में से नौ zero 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 zero, मतलब ले देखिए आंसर क्या बना अपना एक, आंसर क्या बनेगा अपना एक, आंसर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा बच्चों। तो ये था बहुत आसान तरीका, इसमें बस घुमा के क्या चीज़ पूछी गई है, एक चीज़ का बस आपको ध्यान रखना है, घुमा के बस एक ही चीज़ यहाँ पे पूछी जाती है ऐसे सवालों के अंदर कि यहाँ पर जो बच्चे क्या करते हैं, सात अंक बड़ी से बड़ी पूछा गया है तो उसको वो ऊपर रख देते हैं ऐसे ऐसे करके, लेकिन नीचे ये संख्या रख देंगे आठ अंक वाली, तो घटाव ही नहीं होता उसके बीच में, गड़बड़ी हो जाएगी, इसलिए कन्फ्यूजन होता है, उसका ध्यान रखना है आपको बस। नेक्स्ट सवाल है बच्चों, निम्नलिखित संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो बहुत आसान है, पहले तो पहला अंक देखिए, सभी में समान आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। दूसरा देखिए, इसमें एक आ रहा है, इसमें दो आ रहा है, दो आ रहा है, दो आ रहा है, तो एक से बड़ा दो होता है तो ये अपना गलत हो गया, इकहत्तर से बड़ा बहत्तर होगा कि नहीं होगा, तो गलत हो गया। तीसरा देखेंगे, ये तो हट गया, इसमें एक है, इसमें एक है, इसमें दो है, तो बड़ा कौन है, दो है, तो अकेले ऑप्शन में दो सौ सात सौ बाईस आ रहा है, तो ये अपना आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ऐसे एक एक अंक देखना आगे से पता चल जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों अपना। बच्चों ये वाला सवाल हमने पहले भी किया है, इसको आप होमवर्क में डालिए। ये वाला सवाल हम ऑलरेडी कर चुके हैं ऐसा सवाल, क्योंकि इसमें जीरो वाला सिस्टम है, आपको पता होगा अगर आपने पुराना वीडियो देखा होगा इसके पहले वाले पार्ट को, तो ऐसा सवाल सेम हमने करवाया है। अगर उसको आपने क्या होगा तो आसानी से एक सेकंड में आप इसको बना दोगे। नेक्स्ट सवाल है, चार अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या का योगफल। योगफल का मतलब होता है जोड़ करना, तो सिंपल तरीके से हम जोड़ देंगे, सिंपल तरीके से हम इसको जोड़ देते हैं। देखिए चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या बना देते हैं, पहले चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी नाइन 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 नाइन। बच्चों जब जोड़ के बाद आते हैं ना तो छोटे ऊपर नीचे कोई सा भी अंक रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और चार अंकों की सबसे छोटी बनानी तो चार अंकों की सबसे छोटी हो जाएगी ये वाली एक हज़ार। घटाना है तो घटा देंगे, नौ का नौ आ जाएगा, नौ का नौ आ जाएगा, नौ का नौ आ जाएगा और नौ में से एक गया तो आठ आ जाएगा। आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे अपना क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। बहुत ही आसान है बच्चों, अगर आपने इजीली पढ़ा होगा थोड़ा बहुत भी पहले तो आप इसको एक एक दो दो सेकंड में भी सोल्व कर सकते हैं, बस प्रैक्टिस की जरूरत होनी चाहिए, ठीक है, प्रैक्टिस करनी चाहिए। बच्चों एक और बार बोल रहा हूँ, अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, क्योंकि मेरे को यही चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए आपसे। लाइक शेयर सब्सक्राइब के अलावा मुझे आप दोगे क्या, यही तो चाहिए मुझे, ठीक है। अगला सवाल है, सोलह लाख आठ सौ तेरह को लिखा जाता है, कितना लिखा है, सोलह लाख। तो मैंने आपको पहले बताया था, हालांकि इसमें हिंदी में लिखा था, अंकों में भी लिखना आना चाहिए। देखिए अगर आपको कोई सा भी जैसे हिंदी या जैसे शब्दों में भी पूछ सकते हैं इस तरीके से, और हिंदी में बनाना हो तो भी आपको तरीका कौन सा करना है, यहाँ भी आपको समझाया था मैंने एक बार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, ठीक है, ऐसा डंडा बना देने और हमको रख के देखना एक एक अंक। इसमें अगर मैं तीन रखूं, पहले ऑप्शन को रखूं, तो ये तो देखो ये तो सिंपल सी बात है, इसमें रखने की जरूरत क्या है, इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, लाख में तो पहुंचा ही नहीं, इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, तो एक ही बार लाख में पहुंचा। यहाँ पे सोलह यानी दो अंक होने चाहिए, कितने, दो अंक, तो ये जो छः का लाख में आना चाहिए, इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार तक ही पहुँच रहा सोलह, ये भी गलत हो गया। इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, ये भी गलत हो गया। इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख। अब बिल्कुल सिंपल सी बात है, देखिए अगर इसको अगर मान लीजिए आपको अंकों में भी अगर पूछता तो इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं। देखिए सोलह बोला, सोलह लाख बोला है ना, सोलह लाख, तो ये लाख के अंदर सोलह अंक आए कि नहीं आए, आए कि नहीं आए बच्चों ये बताइए, दोनों अंक सोलह में लाख के अंदर आए कि नहीं आए, ल ल मतलब लाख, सोलह लाख आठ सौ तेरह, उसने ये आठ सौ तेरह लिख दिया, उसने हज़ार के बाद बोली नहीं तो हज़ार क्या बन गया यहाँ पे बीच में जीरो जीरो बन गया, क्योंकि हज़ार के बारे में कुछ बोला ही नहीं गया हिंदी में, तो हमने लिख दिया जीरो जीरो। इस तरीके से आप अंकों और शब्दों में आप डिस्क्राइब इजीली कर पाओगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संख्या 214.56 में अंक पाँच का स्थानीय मान क्या है। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा डिटेल में समझाऊंगा क्योंकि चैप्टर के अंदर इसको मैंने नहीं बताया था। यहाँ पे उसने बोला है दो एक चार दशमलव पाँच और छः। ठीक है, अब इसके पीछे कुछ कुछ भी संख्या आ सकती है ना, मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ। अभी समझाने के लिए ये हटाई देते हैं, गड़बड़ी करोगे वरना आप लोग। देखो दशमलव के इधर की जो संख्या के बारे में बात कर रहा हूँ, तो चार को बोल देंगे कौन सा, इकाई का अंक बोला जाएगा चार को। एक को क्या बोला जाएगा, एक को बोलेंगे दहाई का अंक, और दो को क्या बोलेंगे, दो क्या, दो को बोला जाएगा सैकड़े का अंक। कौन सा, सैकड़ा। अब ये तो हमको दशमलव के इधर वाली संख्या की बात हुई है, कहाँ से कहाँ तक की बात हुई है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की बात हुई है। ठीक है, अब दशमलव के उधर की संख्या को क्या पढ़ा जाएगा, तो वो यहाँ पर मेन चीज़ यही पूछी गई कि उसने पाँच का स्थान मान पूछा और पाँच जो है दशमलव के इधर है। ठीक है, तो ये जो अंक होते हैं, जैसे दशमलव के बाद का जो पहला अंक होता है, मैं यहाँ पे एक और अंक लिख देता हूँ मेरे हिसाब से, क्योंकि आपको वो भी अंक समझ में आना चाहिए। जो दशमलव के जस्ट बाद वाला अंक होता है इसको बोला जाता है दसवें। क्या बोला जाता है, दसवें। ठीक है, और इसके बाद वाले को बोला जाता है सौवें। क्या बोला जाता है, सौवें। और तीसरे वाले को बोला जाता है हजारवें। क्या बोला जाता है, हजारवें। ठीक है, तो पाँच का स्थानीय मान क्या उसने पूछा, पाँच का स्थानीय मान बताओ तो क्या हो जाएगा, दसवें। तो ये हो गया पाँच दसवें। अपना आंसर क्या हो जाएगा, पाँच दसवें। अगर पाँच इस जगह पे होता तो पाँच सौवें बनता ना, बनता कि नहीं बनता। तो ये दशमलव के बाद वाली संख्या बोला जाता है। दशमलव के पीछे वाली संख्या क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है दसवें, सौवें। अगर कुछ संख्या होती है इसको हजारवें पढ़ा जाएगा, इसके आगे वाले को दस हजारवें। ठीक है, और भी कोई शब्द नाम अगर आएगा, और भी नाम होते हैं इनके, क्योंकि अब शुरुआत है तो हम उस नाम का यूज़ नहीं कर रहे हैं। दसवें, सौवें, हजारवें इस ऑप्शन के हिसाब से मैंने बता दिए हैं। इसमें दशांश, सहस्त्रांश ऐसे भी यूज़ होते हैं ना, तो वो हम बाद में बात करेंगे उसके ऊपर। ठीक है बच्चों, एक और सवाल है हमारे पास जो कि है सात जीरो एक दो तथा तीन से बनने वाले पांच अंकों की छोटी छोटी सम संख्या क्या है। तो ये आपको होमवर्क में देना है, क्योंकि इसी चैप्टर इसी वीडियो के अंदर मैंने अभी जस्ट समझाया, तो ये आपको करना है। और लास्ट सवाल है बच्चों, सिंपल सी बात देखिएगा, पच्चीसवां, निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या है। अब अभाज्य संख्या किसे कहते हैं, आपको तो पता ही है। अभाज्य संख्या किसे कहते हैं, अभाज्य संख्या उस संख्या को कहते हैं जो कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा दो संख्या से कटती हो, बस उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। दो से ना कम कटनी चाहिए ना ज़्यादा कटनी चाहिए, दो ही संख्या से कटनी चाहिए। एक तो वो खुद, जैसे अगर मैं दो को काटूँ तो एक से काट सकता हूँ या फिर दो से, एक तो वो खुद से कटेगा या फिर एक से कटेगा, किसी और से नहीं कटेगा, वो अभाज्य संख्या होती है। अब देखिए तिरानवे जो जो इक्यानवे जो है तेरह के तेरह के पहाड़े में आता है, तेरह सात इक्यानवे, जो 93 जो ये तीन से कट रहा है, पाँच आ रहा पीछे मतलब ये पाँच से कट जाएगा, बचा को 97, 97 बिल्कुल अपना आंसर है बच्चों। अब ये एक और सवाल आता है कभी कभी कि लगातार छः सात संख्या पूछते हैं कि लगातार छः संख्याओं के बाद आने वाली अभाज्य संख्या कौन सी है। तो देखिए नब्बे से लगाकर 96 तक की लगातार संख्या है, नब्बे से लगाकर 96 तक की सभी संख्याएं भाज्य होती हैं, केवल 97 ही ऐसी संख्या है इस पूरी लाइन में जो कि अभाज्य है। ये भी थोड़ा सा आपको ध्यान में होना चाहिए। तो I hope बच्चों आपको पूरा वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपने यहाँ तक देखा है तो प्लीज़, लाइट का इशू है बच्चों, तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।